बुद्ध और चच्छुपाल एक बार भगवान बुद्ध जेत्वन विहार में रह रहे थे, बिच्छु चच्छुपाल भगवान से मिलने के लिए आये थे उनके आगमन के साथ उनकी दिंचर्य विवहार और गुणों की चर्चा भी हुई बिच्छु चच्छुपाल अन्दे थे, एक दिन बिहार के कुछ बिच्छुओं ने कुछ मरे हुए कीड़ों को चच्छुपाल की कुटी के बाहर पाया और उन्होंने चच्छुपाल की निंदा करनी शुरू कर दी, कि उन्होंने इन जीवित पिराणियों की हत्या की है नहीं तो इस पर भगवान बुद्ध ने उन सादकों से कहा कि जैसे तुमने उन्हें कीड़ों को मारते हुए नहीं देखा वैसे ही चछुपाल ने भी उन्हें मरते हुए नहीं देखा और उन्होंने कीड़ों को जान बूच कर नहीं मारा है इसलिए उनकी बसना करना उचित नहीं विच्फु ने इसके बाद पूचा कि चचुपाल अंधे क्यों है उनों ने इस जन्मे में अथब पिछले जन्मे में क्या पाप किये हैं भगवान बुद्धिन न चचुपाल के बारे में कहा कि वे पूरु जन्मे एक चिकी सक्तaye एक अंधे इस Lesnarी उसे वादा किया था कि यदि वे उसकी आखे ठीक कर देंगे तो वह और उसका परिवाद उनके दास बन जाएंगे इस्तिरी की आखे ठीक हो गई पर उसने दासी बनने के भैसे या मानने से इंकार कर दिया चिकिस्सक को पता था कि उस्तिरी की आखे ठीक हो गई है पर वह जूट बोल रही है उसे सबक सिखाने के लिए या बदला लेने के लिए चचुपाल ने दूसरी दवा दी उस दवा से महिला फिर अंधी हो गई वह कितना ही रोई पीटी लेकिन चचुपाल जरा भी नहीं पसीजा इस पाप के फलत सरूप अगले जन में चिकिस्सक को अंधा बनना पड़ा या बना बना-क्थ। नहीं प्सक्राइज चेसा थे जने में चुपाल lower